Hello everyone, welcome to Planet of English. My name is Sidhant Sharma and students, हम लेके आए हैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही नया और बेहतरीन वीडियो जो कि आपकी modals, ठीक है, जो हम लोग modals पढ़ रहे हैं उसका session नंबर थ्री है गाइस। ठीक है, आज हम करने वाले हैं क्या, हमने विल शैल किया, वुड कुड किया, अभी हम करेंगे may versus might versus can. ठीक है, आपको मतलब देखो CAN could हुआ तब क्या होता है, MAY MIGHT CAN क्या होगा वो बताऊंगा आपको। ठीक है, तो शुरुआत करने से पहले for those of you who are new to my class, आप मुझे इस स्लाइड में जान सकते हैं। Well, my name is Sidhant Sharma and these are my credentials. ये मेरा रेफरल कोड है Sidhantlive, इस कोड को यूज करेंगे तो आपको मिलेगा दस का नहीं भाई साहब बीस परसेंट का डिस्काउंट तुरंत आज और कल के दिन के लिए। और ये हमारा प्रोफाइल लिंक है, इस प्रोफाइल लिंक को यूज करते हुए आप लोग जो है हमें फॉलो कर सकते हैं ताकि मेरा कोई भी अपडेट आप लोग मिस नहीं करें। तो Unacademy प्लस में आप लोगों को क्या कुछ मिलेगा, आप लोगों को पढ़ाएंगे देश भर के टॉप एजुकेटर्स एक ही प्लेटफॉर्म पे। ये लर्निंग बिल्कुल लाइव रहेगी गाइस, आप घर बैठे पढ़ाई करेंगे, you know maths, reasoning, English, GS for upcoming CDS, AFCAT, CAP, FIB, territorial army, सब कुछ जो है एक में हो जाए। जितने मर्जी बैच, जितनी मर्जी क्लासेस, हर क्लास का पीडीएफ, सब कुछ बेसिक से, यूं कह लो बच्चा लोग एवरीथिंग जो हमें चाहिए होती है एक टॉप नॉच प्रिपरेशन के लिए वो हमें प्रोवाइड की जाएगी। ठीक है, तो स्टूडेंट्स खुशखबरी ये है कि भाई हमारा जो ऑफर था, ठीक है, Unacademy गोल, इसको एक्सटेंड कर दिया गया गाइस, ये अट्ठाईस तक था। ठीक है, मैंने कहा भाई साहब मेरी एनिवर्सरी है कल, ठीक है, बच्चों को ऑफर मिलना चाहिए, तो मेरी एनिवर्सरी के तहत आप लोगों को तीस April यानी कल एनिवर्सरी ना, कल रात के बारह बजे तक ये ऑफर मिल जाएगा गाइस। ठीक है ना, तो वाह है ना, वाह, sorry for a bad joke. तो स्टूडेंट्स मतलब आप लोग जो है कोई भी सब्सक्रिप्शन, अभी देखो कुछ लोगों से देरी हो गई, हो गई, हो गई, कोई दिक्कत नहीं है, उसको सुधारो। आप लोग जो है Unacademy प्लस ले लीजिए, बस ये रेफरल कोड ध्यान में रखना, my referral code is Sidhantlive. इस कोड को यूज करेंगे तो आपको मिलेगा बीस परसेंट का डिस्काउंट सिर्फ आज और कल के लिए। तो स्टूडेंट्स एक बैच और आपका लॉन्च हो गया है नया नवेला, जिसका नाम है warrior CDS two twenty twenty two complete batch course. ठीक है, ये बैच आपके CDS को टारगेट करेगा ऑब्वियसली। इसमें देखो इंग्लिश आपका भाई पढ़ा रहा है, ठीक है, I will take care of your English. ठीक है, जीएस की बात करते हैं, Himanshu sir for economics, Vishal sir for current affairs, Gagandeep Rajput sir for polity, Sandeep Brar sir for maths, oh sorry sir maths के हैं, ठीक है, Rakesh Negi sir history, Pankaj Bhatt sir science and Shri Prateek sir for geography. देखो जिन लोगों को ओटीए देना है English plus GS, Sandeep Brar sir की क्लास स्किप कर देना, और जिन लोगों को आईएमए देना है वो भाई साहब मैथ्स भी लगाएंगे। आप जानते हैं CDS में मैथ्स और इंग्लिश डोमिनेटिंग फैक्टर रहते हैं, जीएस आपका लक और आपके कर्मा को चेक करता है, राइट। ओके, तो स्टूडेंट्स ये इसका लिंक है, इस लिंक को यूज करेंगे, इस बैच का हिस्सा बन जाइए। ये लिंक नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ठीक है। नेक्स्ट बैच आपको कल भी बताया था, ABHIYAN NCERT, राइट। तो ये बैच में आप लोगों को NCERT करवाई जाएगी गाइस, ठीक है। तो Shri Prateek sir, Divya ma'am, Vishal sir and Himanshu sir आपको मिलकर NCERT करवाने वाले हैं। और इसमें द हिंदू एनालिसिस, संजय सर आपको द हिंदू के न्यूज पढ़ाएंगे, मैं आपको द हिंदू की वोकैबुलरी, रीडिंग और आप लोगों को जो है उससे क्वेश्चंस दूंगा। ओके, इसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं डाल देता हूं, आप एनरोल कर लीजिएगा। ओके चलो, तो स्टूडेंट्स ये कॉस्ट स्ट्रक्चर है, 1 month, 3 month, 6 month, 12 month, 24 month कोई भी लीजिए। Sidhantlive यूज करके आइकॉनिक पे भी हर जगह 20% का डिस्काउंट तुरंत। तो लो जी शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो everyone whosoever is attending my class फटाफट से कर डालिए हमारी क्लास का एक प्यारा सा शकुन, एक बिंदास वाला स्माइल बना के भेजने का है, क्योंकि आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा टाइम लग जाएगा अपने को ये चीजें, इन चीजों की बेसिक समझने में, ठीक है। अब देखिए हम लोग बात करेंगे MAY, MIGHT और CAN. अब यार अल्टीमेटली इनको नहीं कंपेयर किया जा सकता है। ये यूं कह रहे हो जैसे वो गेम होता है ना स्टोन पेपर सिजर्स, ये वैसा है कि MAY को CAN से कंपेयर करोगे तो क्या बनेगा, <coughs> ठीक है। MAY को MIGHT से कंपेयर करोगे तो क्या बनेगा, ठीक है। तो हम पहले, हम पहले बात करने वाले हैं बच्चा लोग MAY वर्सेस CAN, ठीक है, कि भाई MAY में और CAN में आप लोगों का क्या डिफरेंस होता है, उस डिफरेंस की बात करते हैं। सबसे पहले MAY आपने कहां सुना होगा, MAY I come in ma'am, है ना, MAY I come in ma'am, MAY I come in sir, इन सब में डेफिनेटली सुना होगा बच्चा लोग, राइट। तो सबसे पहले MAY बोल तो ऐसे भी देते हैं CAN I come in, सही बात है, सही बात है। तो भाई साहब MAY होता है बच्चा लोग रिक्वेस्ट प्लस परमिशन, ठीक है, रिक्वेस्ट प्लस परमिशन। और CAN होता है formal permission, ठीक है। अब इनका मतलब क्या है समझाता हूं। मतलब अगर आप समझना चाहते हैं तो यूं कह लो, यूं कह लो ये भाई साहब पोलाइटनेस की तरफ जाएगा, ये पोलाइट होता है, ये बस you know sort of formality वाली परमिशन, राइट। जैसे, जैसे मैं अपने टीचर से पूछना चाहता हूं, ठीक है, कि मैं अंदर आ जाऊं, तो मैं क्या बोलूंगा, may I come in ma'am, may I come in, question mark. तो मैंने मे यूज किया, मतलब मैं मैम को रिक्वेस्ट भी कर रहा हूं और मेरे मैम की परमिशन भी मांग रहा हूं, ठीक है। अब गाइस दूसरा केस ये इमेजिन करो कि भाई हमारा टीचर, हमारे टीचर हमें पढ़ा रहे हैं बिंदास, ठीक है, हम पढ़ रहे हैं, ओके। बगल की क्लास में ना टीचर के पास लेट अस से डस्टर नहीं है, ठीक है, या चलो मार्कर नहीं है, ठीक है, वो हमारी क्लास में आए, ठीक है, अंदर आएंगे ना, आपने कभी देखा हो टीचर को बस ऐसे करते हैं, मतलब आ जाए, हाँ हाँ हाँ, मतलब वो क्या पूछते हैं, can I come in, can I come in, simple simple. भाई मैंने, मैंने बोला कि भाई मेरा कोलीग है, कोई बराबर का दर्जा है, ठीक है ना, कहना आप ऐसा ध्यान में रख लो कि भाई साहब बराबर का दर्जा, बस फॉर्मेलिटी से एक परमिशन लेना, ये ऊंचा दर्जा होता है, मतलब रिक्वेस्ट प्लस परमिशन लेना। मे और CAN का पहला डिफरेंस आप लोगों को पता लग गया होगा। भाई मैं दूसरा केस बता रहा था, यूं कह लो, यूं कह लो कि तुम्हारा बराबर का कोलीग है, ठीक है, या दोस्त है, आपने कहा can I take your bike, मना करके दिखा भाई, तुम मना कर ही नहीं सकता है वो, बस फॉर्मेलिटी की बता दिया भाई हाँ लेके जा रहा हूं, तेरे को मंजूर है तो भी ठीक है, नहीं है तो भी ठीक है, बात खत्म भैया जी, ठीक है। तो मे और CAN का पहला, मतलब पहली स्लाइड ये है, ये ध्यान में रखना। अगली चीज, अगली चीज, मे को, मे को जब कंपेयर किया जाता है MIGHT के साथ, मे को जब किसके साथ कंपेयर किया जाता है, MIGHT के साथ। अब देखिए भाई साहब, मे वहां यूज होता है जहां पे यूं कह लो 50-50 चांसेस होते हैं, 50-50 चांसेस होते हैं, ठीक है। MIGHT वहां यूज होता है जहां पे नेगेटिव चांसेस मोर हो जाते हैं, मतलब एक तरफ पलड़ा भारी हो जाता है, ठीक है, हो सकता है पॉजिटिव भी हो सकता है, ठीक है, ही MIGHT कम। या अब देखो मैंने बोला, मैंने बोला दो सेंटेंस लिखूंगा यहां पे, मैंने बोला आई मे कम और दूसरा आई MIGHT कम। इनमें बच्चा लोग क्या डिफरेंस है? इसका मतलब है मैं शायद आऊं, मतलब फिफ्टी फिफ्टी चांस है, आ भी सकता हूं, नहीं भी आ सकता। आई MIGHT कम, भाई मैं शायद ही आऊं, बोलते हैं ना हिंदी में, बस वही चीज है, वही चीज है। अब सर हम जज कैसे किया करेंगे कि हमें कौन सा यूज करना है, है ना, वो खुद नेगेटिविटी के चांसेस देगा, ठीक है। मैं बोलूं, मैं बोलूं, देखिए, the patient is brutally injured, ठीक है, फेटली बोल लो, ब्रूटली नहीं, फेटली, जब मैं कटू, काटूंगा नहीं, uh, he might survive, he might survive, मतलब क्या हुआ भाई, पेशेंट जो है वो बहुत बुरी तरह से जख्मी है, वो शायद ही बचे। ओके ओके, मैंने बोला, मैंने बोला she, she may, she may, वो फिफ्टी फिफ्टी चांसेस, कुछ भी सेंटेंस बना लो, ठीक है, she may, uh, do whatever she want, permission granted है ना, जो उसकी मर्जी करे, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है, इट इज ओके। यहां पे खैर चांसेस नहीं भी है, लेकिन ऐसे ही यूज करेंगे, राइट। मे यूज होता है जब बराबर का पलड़ा है। अभी आपको MIGHT यूज करके दिखाता हूं, MIGHT आपको सच, सॉरी सॉरी यूज करके दिखा दिया। मैंने बोला, मैंने बोला I am really ill, I might come to the party. अब मैंने वहां पे लिखा ना नेगेटिव चांसेस, ऐसा नहीं है कि तुम्हारा दिमाग ही नेगेटिव चलने लग जाए, वो काम मत कर देना, मतलब पलड़ा भारी कर दो एक तरफ, ठीक है भाई मैं बहुत बीमार हूं, मैं शायद ही आऊं, तो आप समझ सकते हैं। अब एक चीज और जो यहां पे बोले, अगर कुदरत की बात होती है, अगर बच्चा लोग कुदरत की बात होती है तो आपको मे नहीं करना है, क्या करना है, MIGHT करना है, क्योंकि भगवान के आगे आपका पलड़ा हमेशा छोटा ही रहता है। मैंने बोला इट MAY रेन, गलत, आप यूज ही नहीं करेंगे, इट MIGHT रेन, जब जनरली चल रहे हो इट MIGHT रेन। अब इसका मतलब ये नहीं है कि शायद ही बारिश हो, नहीं, नेचर के खिलाफ आपको अपना पलड़ा हल्का ही रखना पड़ेगा। तो MIGHT भी समझ में आ गया, ठीक है। नेक्स्ट इज कि भाई साहब MIGHT का एक और यूजेज होता है, MIGHT का एक और यूज होता है जब, जब इसको एक नाउन की तरह यूज किया जाता है। जैसे मैं बोलूं test your MIGHT, capability, MIGHT का मतलब क्या होता है जी, कैपेबिलिटी, लेकिन ये मोडाल की तरह नहीं यूज होगा, वहां पे MIGHT नाउन होगा, ठीक है ना, तो ध्यान में रखना ये चीज। ओके, तो यहां पे MIGHT खत्म हो गया। Next is, next is CAN का और यूजेज देख लो। जैसे आपने किया था ना कुड, एबिलिटी इन पास्ट पिछले session में, तो ये यूज होगा ability in present. This is more than simple, this is more than simple. मैंने बोला I can do this, I can do this, ठीक है, और एबिलिटी इन प्रेजेंट हो गया CAN का, ठीक है, बात खत्म हो गई, बात खत्म हो गई। अब लास्ट, लास्ट ये है, जैसे हम ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट करते हैं ना कि भाई डायरेक्ट में क्या, तो इनडायरेक्ट में क्या याद रखने का है गाइस, ये मैंने आपसे इसीलिए छुपाया कि आपको बता दूं। देखिए हमें जो पता है कि भाई साहब विल शैल से क्या बनता है, बनता है वुड, अभी तक के लिए, ठीक है, अभी तक के लिए। ओके, CAN से क्या बनता है, बनता है कुड, ठीक है। जो चीज मैंने छुपाई वो कुछ यूँ है गाइस, याद रखना है मे से क्या बनता है, MIGHT. मे से क्या बनता है, MIGHT. मतलब मैंने बोला she said I may help you, ठीक है, क्या कन्वर्जन होगा, she said that she might help me. देख रहे हो ना कि भाई साहब डायरेक्ट नरेशन और इनडायरेक्ट नरेशन, मे से बना MIGHT, तो रिमेंबर इट। तो एक बार आप लोगों को फास्ट रिवीजन दे देता हूं, देखिए कि कंपेयर करने पे फर्क पड़ता रहेगा, ठीक है। हमने क्या कुछ किया है सारा देख लीजिए। मे और can, request plus permission, formal permission आप लोगों को पता है, ठीक है। मे और MIGHT ज्यादा मतलब बराबर के चांसेस, एक पलड़ा भारी, वेरी सिंपल, ठीक है। नेचर के लिए क्या यूज करना है, MIGHT यूज करना है। फिर MIGHT जब नाउन है तो टेस्ट योर MIGHT, ये मॉर्टल कॉम्बैट गेम में बोलते थे, अपनी क्षमता चेक करो, ठीक है। और CAN कैपेबिलिटी इन प्रेजेंट, बस वो MIGHT नाउन है, CAN वर्ब है, ठीक है। और डायरेक्ट इनडायरेक्ट में मे से बनता है MIGHT. तो स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स ध्यान ये रहे, मुझे इसके बाद आपका कमेंट चाहिए। आप चाहे दस बंदे देख रहे हो, फर्क नहीं पड़ता है, कमेंट जरूर करना कि और क्या-क्या चाहिए, जो जो तुम्हें दिक्कत दे रहा है मुझे कमेंट करो। जैसे डिफरेंस क्या होता है वर्ड्स में, ऐसा एक सीरीज बनाते हैं, ठीक है ना। तो भैया जी स्टे ट्यून्ड, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, सेशन को कर दीजिए लाइक और शेयर कीजिए अपने भाई बंधु सगा सहेली कहीं से भी, ठीक है। और आज और कल के लिए Sidhant लाइव कोड यूज करने पे बीस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा आप लोगों को। तो थैंक यू सो मच बच्चा लोग, जय हिंद।